जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका Sarthi Trishla के साथ। मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, हाथ भी पढ़ती हूँ और आवाज़ भी पढ़ लेती हूँ। पर उससे पहले मैं आपकी सारथी हूँ, वो सारथी जो आपके जीवन को नित्य प्रतिदिन बदलने के लिए, उसमें कुछ नया करने के लिए आपको रोज नए नए तरीके के उपाय बताती रहती हूँ। आपसे जो भी संभव हो पाए आप अपने जीवन में करा ज़रूर करिए, क्योंकि देखिए, हम जब सुबह अपने घर से बाहर निकलते हैं और जब हम रात को अपने घर में वापस आते हैं, हम ना जाने कितने लाखों लोगों के साथ में, हज़ारों लोगों के साथ में हम स्पर्श कर जाते हैं। उनकी वाइब्रेशंस, उनकी ऊर्जा, हम अपनी ऊर्जा के साथ टकराते हैं। कहीं ना कहीं यही चीज़ें मिल मिल कर, जुड़ जुड़ कर एक कहीं ना कहीं पूरा पहाड़ खड़ा कर देती है नकारात्मकता का। और जैसे ही ग्रहों की अपनी चाल चलती है, जैसे ही ग्रह अपनी तरीके से अपनी गति करते हैं, यही नकारात्मकता आपके जीवन में कहीं ना कहीं कष्टों का कारण बन जाती है। इसीलिए कष्ट हो ना हो, हमें छोटी-छोटी दिनचर्या के अंदर चीज़ें करते रहना चाहिए, जिससे हमें आने वाली नकारात्मकता से दूर रहने के लिए एक बहुत सुरक्षित कड़ी मिल जाए, एक प्रोटेक्शन शील्ड मिल जाए, जो हमारे आगे खड़ी हो जाए हमेशा हमारी रक्षा करने के लिए। हमारे हिंदू धर्म के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हम लोग करते हैं, जैसे कि तिलक लगाना, जैसे कि हाथ में रक्षा सूत्र पहनना, जैसे कि ये काला धागा हाथ में पहन लेना, जैसा कि अपने बड़ों का चरण स्पर्श करना, जैसे कि रोज मंदिर में जाकर प्रार्थना करना। ये सारी चीज़ें हमें हमारी नकारात्मकता से दूर रखने के लिए ही तो आती हैं, ताकि हमारे जीवन में कभी भी नकारात्मक चीज़ें हमें छू ना पाए। लेकिन बहुत कुछ होने के बावजूद भी घर के अंदर कलह खत्म नहीं होता, घर के अंदर कलेश नित्य प्रतिदिन बना रहता है। बात बात पर हम एक दूसरे से अड़ जाते हैं। हम सही भी कह रहे होते हैं तब भी लोगों को ये लगता है कि हम गलत ही राय दे रहे हैं। हमारी बात, हमारी कथनी हमेशा लोगों के लिए गलत ही होती है। हम कुछ भी समझा लें, किसी भी तरीके से समझा लें, हमारा बोला हुआ हमेशा कड़वा ही लगता है, बुरा ही लगता है। अगर आपके साथ भी ऐसा है, आपके घर में भी बात बात पे कलेश होता है, अगर आपके घर के सदस्य एक दूसरे के साथ में बैठकर ढंग से कुछ देर, कुछ वक्त भी व्यतीत नहीं कर पाते हैं, अगर आपके घर में हमेशा एक कलेश का सा माहौल बना रहता है, शाम के बाद एक अलग सी घुटन होने लगती है, आपके घर के अंदर शाम को अलग सा तनाव होने लगता है, एक भारीपन आपको अपने सिर पे, अपनी पीठ पे, अपने कंधों पे महसूस होने लगता है, आए दिन आपके घर के सदस्यों की तबीयत खराब होती रहती है, आपके घर का पैसा बेफजूल में खर्च होता है, आपके घर में बरकत नहीं हो पाती, आप जो भी काम करें उस पर टोक ज़रूर लगती है। आप दो दिन खुश रह लें तो तीसरे दिन आपको रोना ज़रूर पड़ता है। अगर ये सारी चीज़ें भी आपके साथ हो रही हैं तो आपकी ये सारथी का एक छोटा सा और अचूक सा उपाय आप लिख लीजिए। देखिए, वैसे तो एक सारथी होने के नाते मैं आपकी गुरु हूँ। गुरु का तो यही ज्ञान है आपको कि जीवन में जितनी भी परेशानियां हों, सबसे पहला जो चीज़ होती है, जब से सबसे पहली जो हमारे पास में शिक्षा होती है, जो सबसे पहली हमारे पास में कुंजी होती है उस बुरे वक्त से, उस परेशानी से निकलने की, वो होता है हमारा अपना धैर्य। हम कितने धैर्य के साथ में उन परिस्थितियों से लड़ सकते हैं, यही हमारी सही पहचान होती है। अगर आपके साथ भी ये दिक्कतें हो रही हैं तो आप एक छोटा सा उपाय कर लीजिए, परंतु धैर्य रख के करिएगा, क्योंकि धैर्य रखेंगे तभी आपकी की हुई चीज़ सफल हो पाएगी। क्या करना है आपको? आपको शनिवार वाले दिन एक पानी वाला नारियल लेना है, जटा वाला जो नारियल होता है, पानी का नारियल ले लीजिए। उसको अपने घर के सभी सदस्यों के ऊपर से सात सात बार घुमा लीजिए। उसके बाद अपने घर के मेन गेट पे खड़े होकर उसको सात बार घुमा लीजिए। आप ये क्लॉकवाइज घुमाएंगे। घुमाने के पश्चात आप उसके ऊपर एक काला धागा बांध दीजिए। उसके बाद आप उसको अपने घर से बाहर ले जाकर किसी सुनसान जगह पर आप उसको जला दीजिए। कपूर और घी और गाय के कंडे के ऊपर रखकर आप इसको जला दीजिए। ऐसा करने से बड़ी से बड़ी नकारात्मक ऊर्जा, बड़ी से बड़ी अला बला आपके घर से हमेशा के लिए छूमंतर हो जाएगी। करके देखिएगा, बहुत असरदार टोटका है, आपके बहुत काम आएगा और आपके जीवन से आपकी नकारात्मकता को दूर भगा देगा। आपके घर में कलह और कलेश कभी भी प्रवेश नहीं कर पाएंगे। चलिए चलते चलते आपको एक वास्तु टिप और देती हूँ। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा कलह बना रहता है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको काले कपड़े के अंदर थोड़ी सी काली राई बांधकर शनिवार वाले दिन अपने घर के प्रवेश द्वार पे लगा देनी चाहिए और आपको सात शनिवार तक ऐसा करना है। पिछली जो राई है वो आपको वो पोटली लेकर चौराहे पे पटकानी है और फिर नई आपको पोटली लगा देनी है। ऐसा आपको सात शनिवार तक करना है। ऐसा करने से आपके घर में आए हुए बड़े से बड़े वास्तु दोष से आपको निवारण मिल जाएगा और आपके घर का वास्तु दोष धीरे धीरे कम होने लगेगा। आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा सकारात्मक स्वतः ही होने लगेगी। चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर आऊंगी कुछ नया कुछ अलग लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने सारथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा। मैं फिर आऊंगी बच्चों, ख्याल ज़रूर रखिएगा अपना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मन करे तो लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा। मुझसे बात करने के लिए आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं। मैं फिर आऊँगी, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।